नमस्कार दोस्तों, RFEMEDY UPDATES channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम javitri के बारे में बात करेंगे। javitri को अंग्रेजी में मैस कहते हैं। प्रकृति के दिए हुए कुछ वरदानों में से एक है javitri. javitri को कई देशों का की पाकशैली तथा औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये बहुत ही पौष्टिक और प्रोटीन तथा फाइबर से भरपूर होती है। इसमें प्रचुर मात्रा में औषधीय गुण हैं, जिनकी वजह से यह किचन में होनी चाहिए। तो आइए बताते हैं दोस्तों आपको javitri की कुछ खास खास खूबियाँ। javitri का तेल मांसपेशियों और जोड़ों के दर्द में अत्यंत असरकारक होता है। यह एक शामक औषधि है। यह गठिया तथा कटिवात को ठीक करने के लिए बेहद उपयोगी है। चाइना में इसका प्रयोग पेट दर्द तथा सूजन की दवाओं में किया जाता है। javitri आपके पाचन तंत्र को ठीक रखती है। यह पेट की सुजन,कब्ज तथा अपच के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। javitri का प्रयोग डायरिया के लिए भी करते हैं। javitri रक्त संचार को ठीक बढ़ाती है। यह आपकी त्वचा और बालों को स्वस्थ रखती है। यह खतरनाक बीमारियों तथा इन्फेक्शन से भी बचाती है। यह डाइबिटिज के लिए तो बहुत ही उपयोगी है। javitri का एक औषधीय गुण किडनी की सुरक्षा कर, करना है। यह शरीर में गुर्दे की पथरी बनने से रोकती है और यदि आपको गुर्दे की पथरी है तो यह उसे धीरे धीरे खत्म कर देती है। javitri में कैल्शियम, कॉपर, मैग्नीशियम तथा आयरन पाया जाता है। 100 ग्राम javitri में 13.9 मिलीग्राम आयरन पाया जाता है। आयरन रेड ब्लड सेल्स के उत्पादन के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। तो दोस्तों, javitri को आपने उपयोग कैसे करना है? अगर आपके चेहरे पर कील मुहांसे निकल आए हैं तो यह बहुत ही फायदेमंद है। आपने javitri के बीज, शहद और दालचीनी का मिश्रण लेना है। यह मिश्रण रोग अनुरोधी तथा किसी घाव की सड़न रोकने के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। तीनों सामग्री को समान मात्रा में मिलाकर हर सुबह इस मिश्रण को लगाएं। 10 मिनट 15 मिनट रहने दें, फिर ठंडे पानी से धो दें। इससे कील मुहांसों में आराम मिलता है। दोस्तों, एक चम्मच दूध तेलीय त्वचा के लिए तथा फुल क्रीम मिल्क रूखी त्वचा के लिए javitri के पाउडर में मिला लें। इसे रोज अपने चेहरे पर लगाएं, 30 मिनट तक लगा रहने दें, फिर ठंडे पानी से धो लें। यह हृदय रोग के लिए बहुत उपयोगी है। इसके लिए आप 10 ग्राम javitri, 10 ग्राम दालचीनी तथा 10 ग्राम अकरकरा को मिलाकर रख लें। इस चूर्ण को दिन में 3 बार शहद के साथ लेने से हृदय रोग में निश्चय ही लाभ मिलता है। javitri दांत के दर्द को भी ठीक करती है। यदि आपके दांतों में दर्द हो रहा हो तो javitri, माजूफल तथा कुटकी को मिलाकर काढ़ा बना लें। गुनगुने काढ़े को थोड़ी देर मुंह में रखकर खुला करें। दिन में 2 बार करें। इससे दांत दर्द में बहुत आराम मिलेगा। यह गठिया रोग में भी बहुत फायदेमंद है। गठिया से आजकल हर घर में कोई ना कोई परेशान है। 2 ग्राम javitri तथा आधा चम्मच सौंठ को मिलाकर गर्म पानी के साथ खाने से गठिया रोग दूर हो जाता है। तो दोस्तों, ये थे javitri ke fayde. आगे भी हम आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते रहेंगे। इसके लिए अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
आप अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।